Hello everyone, welcome to this session of test book super coaching, myself Priti, your paper 1 faculty, I hope everyone is fine. So, आज बहुत एक amazing सा concept में लेके आई हूं from Indian logic, जिसमें types of प्रमान आपका आता है. और आपको यह चीज ना, मैं pictures के थूँ आपको cover कराऊंगी, so that आप लोगों के लिए यह topic unforgettable बने और लंबे समय तक आप इन चीज़ों को याद कर पाएं. Because अगर हम pictures के थूँ किसी भी चीज़ को learn करते हैं, तो वो लंबे समय तक हमारे mind में याद रहेगी, plus उसके साथ साथ जब भी हमें जुरूएता हैं, हम लोग उसको easily recall कर सकते हैं. तो आज का जो हमारा topic रहेगा, और भी बहुत सारी information है, जो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी, तो इसमें हम लोग क्या सीखने वाले हैं, कि what is inference, चलो, अब आपने let's suppose अपनी kitchen में, या फिर मकर सक्रांती, लोहडी, अलग-अलग festivals पे आप लोगों ने ये क्या देखा, fire आपने सामने से ये fire perception किया, आप लोगोंने कि मैं यहां पे आग है, और वहां से आप लोगोंने धुआ बे निकलता देखा है, चलो, तो फिर next time लोग कहां पे जाते हैं, let's suppose हम किसी hill station पे जाते हैं, वहां पर hill पे हमें क्या दिखाई देता है, वहां पर हमें दिखाई दे स्मोक, तो अब आप लोग, आप hill से काफी दूर बैठे हैं, बट आप लोगोंने दूर से ही क्या बता दिया, कि hill पे स्मोक है, क्यों स्मोक है, because वहां पे क्या है, fire, तो यहां पर inference में तीन टम से इंकल के आती है, यहां सब का जो पिडित, कहते हैं पिडित हुआ, minor कौन ब बड़ा काम का रख है, major term है, और स्मोक क्या है, दोनों के बीच में जो पिसने वाली है, स्मोक बीच में आना, पहाडी इधर है, वह अब आग लगी और स्मोक वहां पे middle term बनके बैठा है, तो यह कहलाती है, आप लोगों की inference क्या होता है, so we can conclude now what is inference, inference is indirect knowledge, जो की आप लोग option से, आग आपने पहले देखा था, आग देखा, पता था, आग से धुआ निकलता है, जैसे किसी hill station पे गए, ऐसे धुआ देखा, अब फटा-फट से वहां पर recall कर पाए, कि यहां पर क्या लगी है, आग लगी है, तो यह आपका कहलाता है, your, inference, और inference में यह तीन terms आप के ओपर यह सारी चीजे हुई, minor, fire, जिसने इतना वड़ा काम किया, major और smog ते है, middle time, तो एक छोटा सा concept था, उसी के साथ-साथ, अब note कर लीजी, these are the timing of our paper 1 classes, ऐसे ही interesting अगर वीडियोज आप लोगों को देखने है, conceptual understanding लेनी है, so make sure आप लोग यहां पे 10 बजे YouTube पे और 11.30 आप पे हमारी classes को जुरूर जॉइन करें, मेरा days है Tuesday, Thursday, Saturday, तो लेका मैं मंडे, Wednesday, Friday, मतलब Monday to Saturday classes आपकी 10 बजे YouTube पे रहने वाली है, उसी के साथ-साथ यह मेरे telegram group है, for important update, job alert, discussion, doubt, PDF, हर चीज के लिए आप लोग मेरे साथ यहां पे connect कर सकते हैं, at the rate, treaty paper 1, so make sure आप इस telegram group को जुरूर जॉइन करें, and इसी के साथ-साथ, अब आप सभी को पता है कि जल्दी syllabus update के list आप सभी के सामने आ जाएगी, कि क्या आपका syllabus में changes हुए हैं, अगर उनको इसी बहतर तरीके से, tougher subject को भी बहुत interesting way से आप सीखना चाहते हैं, then you can go for our foundation course, जो कि आप लोगों के live रहें और यहां पर आप लोगों के लिए offer आया है, biggest discount of 2023, जिसमें 7718 में आप लोगों को subscription मिलेगा, जिसमें live classes हैं, आपके study notes, mock test, PYQ, everything will be provided till June exam, foundation के बाद crash course भी इसमें आपका cover up रहेगा, तो you can go for the same, और फिर भी किसी stage पे आपको doubt लगता है, then you can connect on this number, and discount के लिए आप pretty as faculty code apply कर स सकते हैं, फिर भी अगर आपको कोई doubt लगे, तो आप मेरे टेलिग्राम पे मेरे साथ connect कर सकते, at the rate P-R-I-T-I-H-W-O-D-A, यह मेरी telegram ID है, तो मिलतें next session में, आपको यह concept, understanding, आपको यह कैसा initiative लगा, give your feedback in the comment section, do like and share this video, thank you so much, मिलतें next video में, bye bye, take care.